नमस्कार करें दर्शकों नच्छत्र तक आपका अपना यूटूब चैनल मैं आपका जोतिश मित्रा अधित्य दुवेदी अगर आपको अपनी जन्म कुंडली का विश्रेशल कराना है तो 7800-771770 पर आपको वाट्सप करना है आज का विश्रेश बड़ा इंट्रेस्टिंग है आज आपको एक नई चीज सिखाएंगे तो चलिए चलते हैं अपने विश्रेश पर और आपको एक नई जानकाली देते हैं लाइक कर दीजिएगा शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो आज का हमारा विश्रेश है बुध ग्रह से संबंधेद क्योंकि ग्रहों की सीरीच चल रही है शूर्य चंद्रमा मंगल से क्या विचार होगा हो चुका है आज बुध ग्रह से क्या विचार करें इसके बारे में बात करेंगे और इस कारिकरम को देखते हुए आप समझ जाएंगे कि आपका बुध सुभ है या असुभ है और क्या उपाय करना है बुध का उपाय भी हम आपको बताएंगे पूरा कारिकरम देखिए अंत तक जरूर देखा करिए निवेदन है आप से आप लोग पूरा नहीं देखते हैं जरूर देखिए पूरा अगर कुंडली में आपके बुध तीन नंबर की गिंती पर लिखा हुआ है तो बुध अपने घर का है स्वागरी ही है ऐसा बुध अच्छा माना जाएगा बुध छे नंबर की गिंती पर है तो उच्छ का है अच्छा माना जाएगा लगन और नौमांस दोनों कुंडलियों को देखिए अगर किसी भी लगन या नौमांस में किसी में तीन नंबर या छे नंबर में है तो बुध आपको अच्छा प्रेडाम देने में सच्छम है और जो बुध अगर आसे विचार होता है यहाँ पर सारी चीजे अच्छे रिजल्ट म है और वात पित इसकी धातू होती है अगर कुंडली में बुध अच्छा हो और राहु खराब हो तो बुध राहु के दोसों को समन करता है राहु खराब हो तो बुध को सही करके हम राहु के दोस का निवारन कर सकते हैं इसके अलामा बुध हमेशा कुंडली में सूर्य के आजपास ही रहता है। बुद्ध से वारी का विचार होता है व्यक्त की वारी कैसी है अच्छी है मीठी है बोलने में निपुड है की नहीं है या बुद्ध से विचार होगा बुद्धी देखेंगे बुद्ध से चतुराई देखेंगे यानि कुल मिला करके जो काम बुद्धी से लेना है मस्तिक्स से लेना है वो सब हम बुध से विचार करते हैं जो हमारे सरीर का सनायू तंत्र है वह भी बुध से ही विचार होता है नस नर्वस सिस्टम जो है वो भी बुध से ही विचार किया जाएगा बेपार में जो लोग है बेपार और वारिज्य का कारक ग्रह बुध है बुध से ही ब पार का विचार होता है sales and marketing में वे लोग अच्छा परदर्षन करते हैं जिनका बुद अच्छा होता है अगर बुद अच्छा है तो आप sales and marketing में निपुड हो सकते हैं लेखा जोखा से समबंदि जितने काम है वो सब बुद से होंगे बुद्ध अच्छा अगर है आपकी कुंडली में तो लेखा जोखा विभाग से संबंधिल आप काम करेंगे एकाउंटिंग का काम करेंगे या ऐसे छेत्रों में नौकरी के लिए योग बनेगा तो लेखा जोखा से ही जुड़ा हुआ गरना है गरना से संबंधिस सभी कार्य तरक ऐसे व्यक्तिकी प्रवल होती है तरक सास्त्री अच्छे बन सकते हैं बुद्ध अच्छा ना हो तो ऐसे व्यक्तिके तरक कमजोर होते हैं बैंकिंग भी भाग हो गया और कलरकियल जाब हरी आली हो गया हरी चीजें जैसे क्रिसी के कार्य हो गए हरे फल फूल और सबजियां हो गई तो बुद्ध के द्वारा देखेंगे अगर बुद्ध लाबभाव में है बुद्ध कहीं से भी रोजगार में भूमिका निभा रहा है तो ऐसा वेक्तिकिसी कार्य से या फल कुंडली में बुद्ध खराब हुआ है तभी उनकी नजर बिगड़ी हुई है अगर आपकी कुंडली में नामे घर में तीन नंबर या छे नंबर की गिंति लिखी है तो आपका भाग्योदय 32 वर्स में होगा अगर बुद्ध भाग्यका स्वामी है तो भाग्योदय 32 वर् आप देखेंगे बहुत से लोग होते हैं जो बात चीत करते हैं तो हमेش़ा प्रसंड न रहते हैं जो कठिन परिस्थितियां हैं विप्रीत परिस्थितियों में भी हसी मजाञ छोड़ते नहीं हैं हसी मजाग से युक्त रहते हैं उनका बुद्ध अच्छा माना जाएगा मामा का कारक होता है बुद्ध अच्छा हो तो मामा से अच्छा लाब मिल सकता है बुद्ध चूकी मस्तिक्स से जुड़ा हुआ ग्रह है बुद्धी से जुड़ा है चतुराई से जुड़ा है कुंडली में तीन या छे नंबर की गिंती पर है तो जोतिस में वे अच्छा तरक दे सकते हैं अच्छी सफलता पा सकते हैं जो लोग कम्प्यूटर इंजिनेरिंग में हैं या कम्प्यूटर से रिलेटर जिनका वर्क है यानि बुद्ध उनकी कुंडली में महत्वपूर है यानि बुद्ध के घर में जादा ग्रह बैठे हुए हैं बुद्ध आपको वैधक बना सकता है वैध बनाता है बुद्ध से ही दत्तक पुत्र का भी विचार करते हैं पत्र कारिता के छेतर में जिन लोगों ने नाम कमाया हुआ है बुद्ध उनका अच्छा है बुद्ध विसेश कर लेखन से संबंधित अकबार और न्यूस पेपर से संबंधित पत्र कारिता में अच्छी सफलता दिलाता अगर बुद्ध के साथ सूर्य भी अच्छा हो मंगल भी अच्छा हो तो व्यक्त इलेक्ट्रानिक पत्रकारिता में ज्यादा सफल हो जाता है लेखन पुस्तकों का लेखन या किसी भी प्रकार के लेखन कारियों में बुद्ध की भूमी का महत्वपूर हो जाती है मित्रों से लाब मिलेगा हानी मिलेगी बुद्ध से विचार करे तुचा का स्वामी बुध है बुध अच्छा होगा तो व्यक्ति की तुचा अच्छी होगी राहु के साथ में होगा पापिलित होगा तो तुचा रोग होंगे जीव का विचार भी बुध ग्रांसे ही करते हैं स्वास नली पर भी बुध का ही प्रभाव होता है बुध नीच का होगा तो बुध नीच का हो राहु से पिलित हो तो स्वास से संबंधित परेशानी आ सकती है स्रमन सक्ती का विचार बुद्ध से करेंगे जो सिल्प कारी होती है डिजाइनिंग होती है बुद्ध से विचार करेंगे बुद्ध जिनका अच्छा होगा उच्छारण उनका अच्छा होगा लोग उनके उच्छारण को असपष्ट तरीके से समझ सकेंगे स्वेत कुष्ट का विचार बुद्ध से होगा जिनको स्वेत कुष्ट है उनकी कुंडली में बुद्ध ग्राके का मंत्र जाप अवस्य किया जाता है वास्तु सास्त्री और वास्तु का विचार बुद्ध से होगा हस्तरेखा का विचार बुद्ध से होगा संपादक का काम बुध करवाता है प्रकासक का काम करवाता है लेखन का काम करवाएगा पोस्ट मास्टर की जौब भी बुध में आती है तो अगर बुध अच्छा है आपकी कुंडली में तो आपको बुध का रत्न पन्ना पहनना चाहिए पन्ना पहनने से बुद्ध बन्वान होगा बुद्ध अगर पहले घर का स्वामी है पाच में का है नौ में का है तो पन्ना पहनी है अगर बुद्ध आपका खराब है या इन साथे चीजों में आपको लगता है कि परेशानी है तो आपको बुद्ध की बस्तूओं का दान करन हरी वस्तु में आप सबजी का दान कर सकते हैं हरी वस्तु में आप धनिया पाउडर का दान कर सकते हैं तो हरी वस्तु के दान से आपका बुद्ध सही होगा दान करने की बिधी मैंने आपको बताई है हाथ में जल ले करके आपको बोलना होगा कि मैं फिर अपना नाम मैं फला अपने असुभ बुध की सांती के लिए या बुधगरा के असुभ प्रभाव की सांती के लिए बुध की हरी वस्तुयें दान कर रहा हूं इतना बोलके संकल्प ले करके आपको दान करना होता है तो हरी वस्तुमों का दान कर सकते हैं और बुध के दान में जो धार्मिक साहित्य हैं संख है धार्मिक पुस्तके हैं उनका भी दान आता है उनके दान से भी आप अपने बुध को सही कर सकते हैं बुध का मंत्र होता है ओम बुम बुधाय नमा का जब आपको करना चाहिए 9000 मंत्र है तो 9 का 4 गुना 36,000 दसांस जोर देंगे 41,000 मंत्र ओम बुम बुधाय नमा का जब करके आप अपने बुध को सही कर सकते हैं अगर आप बुद्धग्रा से संबंदित किसी भी व्यावसाय में हैं और उसमें अच्छी सफलता चाहते हैं तो बुद्ध का मंत्र एक बार अवस्य जब कर लेना चाहिए और फिर अंत में इसी मंत्र से हमन करिए हमन में नमा हटा करके स्वाहा जोड़ देना है ओम बुम बुद्धाय स्वाहा मंत्र से हमन करके आप अच्छा लाव उठा सकते हैं बुद्धग्रा की जो अवसधी होती है उसकी जड़ को गले में धारल कर सकते हैं बुद्धगरा की ओसधी को अगर आप गले में लटजीरा होता है बोलते हैं उसके जड़ को अगर आप गले में धारल करेंगे तो बुद्धगरा से संबंदित चीजों में आपको अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है तो आज के लिए इतना ही जिनकी लगन कुंडली में तीन नमबर या छे नमबर की गिंती पहले घर में पाच में या नमे घर में हैं वो भगवान विश्डू की उपासना करके अपना भाग्य समार सकते हैं तो लाइक कर दीजिए शेयर करिएगा और सब्स्राइब करिएगा इतना ही जै श्री किष्णा जै श्री राम